अक्सर आप मेलों में गए होंगे या फिर एक त्यौहार होता है वसंत पंचमी मेरे ख्याल से, जहाँ पे हम बहुत सारे पतंग उड़ाते हैं। तो पतंग एक ऐसा शेप हुआ ये kite जो कि मैथमेटिशियंस को थोड़ा सा इंटरेस्टिंग लगा। तो उन्होंने सोचा कि क्यों ना हम ऐसे शेप को Math में डिफाइन करते हैं। अब Math में कोई चीज़ डिफाइन की जा रही है तो उसको हमको अच्छे से बताना पड़ेगा उसके बारे में। तो चलिए अब हम देखते हैं इस वीडियो में कि kite एक्चुअली होता क्या है, हम किस शेप को kite कहते हैं, हम बात करते हैं। तो kite एक ऐसा quadrilateral होता है जिसके एडजेसेंट साइड्स आपस में इक्वल लेंथ के होते हैं। जैसे कि इस फिगर को देखिए, इस फिगर को देख के हमको ये क्लियरली समझ में आ रहा है कि ये जो साइड है ए डी और ये इसका जो एडजेसेंट साइड है ए बी, ये आपस में इक्वल है। वैसे ही ये जो साइड है यहाँ पे डी सी और ये जो साइड है बी सी, ये आपस में इक्वल है। तो इसके दोनों पेयर ऑफ एडजेसेंट साइड्स आपस में इक्वल हो गए, तो ये एक kite हो गया। अब अगर आपके मन में ये चीज़ आ रही होगी कि क्या ये और ये आपस में इक्वल नहीं हो सकते, हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं। मान लीजिए हमारे पास कोई ऐसा फिगर होता जिसमें हम इस kite को थोड़ा सा रोटेट करके बना देते हैं, ऐसा कुछ। तो इस केस में ये साइड जो है, ये साइड अपने इस एडजेसेंट साइड के बराबर हो गई और ये साइड इस एडजेसेंट साइड के बराबर हो गई, तो ये भी हमें kite दे देगा। तो एक्चुअली इस चीज़ को यहाँ पे हम लिख ही देते हैं ताकि ज़्यादा क्लियर हो जाए कि हमेशा kite में, हमेशा kite में both, both pairs, both pairs of opposite, opposite sides are equal, equal in length, equal in length. हमेशा kite में जो भी दोनों एडजेसेंट पेयर बनेंगे साइड्स के, वो हमेशा लेंथ में बराबर होंगे। तो फिर kite को बनाया कैसे जाए? अच्छा खैर उससे पहले हम kite की एक प्रॉपर्टी के बारे में बात कर लेते हैं कि kite का जो डायगोनल्स होते हैं, जैसे कि इस kite का यहाँ पे जो डायगोनल है ए सी और बी डी, ये हमेशा 90 डिग्री पे इंटरसेक्ट करेंगे। इनके बीच का जो एंगल होगा वो 90 डिग्री होगा। इस चीज़ को अभी हम प्रूफ नहीं करेंगे, लेकिन बाद में इसको देखेंगे कि ऐसा क्यों होता है। अभी के लिए हम इसका एक प्रॉपर्टी इसको मान सकते हैं। और kite के बारे में और मैं ये बता सकता हूँ कि हम kite को कई तरीकों से बना सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए हमारे पास यहाँ एक लाइन है, एक लाइन हम यहाँ खींच लेते हैं और इसका मैं परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बना दूं, यानी कि एक ऐसा लाइन जो इसको बाइसेक्ट भी कर रहा है, आधे पार्ट में बांट रहा है और इसके 90 डिग्री पे है, यानी कि कुछ ऐसा, कुछ ऐसा। तो ये जो हो गया, ये लेंथ इस लेंथ के बराबर हो गया और इनके बीच का एंगल 90 डिग्री हो गया। अब अगर मैं इनके एंड पॉइंट्स को आपस में ज्वाइन कर दूं तो मुझे जो फिगर मिलेगी मुझे जो यहाँ पे फिगर मिलेगी उसके एडजेसेंट साइड्स इक्वल होंगे, यानी कि ये इसके बराबर हो जाएगा और ये जो है इसके बराबर हो जाएगा, और ऐसे फिगर्स को हम लोग kite बोलते हैं। अच्छा, अगर मान लीजिए दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होते हैं, मतलब कि ये कुछ ऐसा हो जाता कि यहाँ पे हमारे पास एक लाइन थी, इसका हमने परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाया, थोड़ा इसको स्ट्रेट बनाया जाए, इसका हमने परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाया, लेट इसको स्ट्रेट बनाते हैं, कुछ ऐसा बना लिया हमने इस तरीके से कि ये जो यहाँ पे लेंथ दी हुई है ये दोनों आपस में 90 डिग्री तो है ही, ये इसके बराबर है, और चूंकि ये इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है तो ये जो लेंथ है इस लेंथ के बराबर हो जाएगी। इसको हम थोड़ा सा यहाँ से हटा देते हैं ताकि ये बराबर दिखे। ठीक है, अब हम इसके एंड पॉइंट्स को आपस में ज्वाइन करते हैं। तो इसको मैंने इससे ज्वाइन कर दिया, इसको इससे ज्वाइन कर दिया, इसको इससे ज्वाइन कर दिया और इसको इससे ज्वाइन कर दिया। तो ये kite तो होगा ही, क्योंकि अभी भी इसमें इसके एडजेसेंट साइड्स तो इक्वल होंगे ही, लेकिन साथ ही साथ ये एक rhombus भी हो जाएगा, rhombus, क्योंकि इसके सारे लेंथ्स आपस में इक्वल हो जाएंगे। तो ऐसा quadrilateral जिसके दोनों डायगोनल्स आपस में परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होते हैं वो rhombus हो जाता है। इसको थोड़ा और, थोड़ा सा और, थोड़ा सा और ट्विस्ट कर दें, थोड़ा सा और इसमें दिमाग लगाएं। तो मान लीजिए हमारे पास एक लाइन यहाँ पे ऐसा है और दूसरा लाइन यहाँ पे ऐसा है जो कि इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है, लेकिन यहाँ पे बात यह है कि चारों लेंथ आपस में बराबर है। मतलब क्या कि ये 90 डिग्री है चारों के बीच का एंगल, ये इसके बराबर है, और ये जो लेंथ है यहाँ पे सेम इस लेंथ के बराबर है और ये भी इसके बराबर है। मतलब ये जो चारों लेंथ यहाँ पे दिख रहे हैं वो आपस में बराबर है। अब अगर मैं इन सबको ज्वाइन करूं, इन सब के एंड पॉइंट्स को अब अगर मैं ज्वाइन करूं, तो हमें जो फिगर मिलेगा वो kite की प्रॉपर्टीज़ को तो सेटिस्फाई कर ही रहा है, वो kite की प्रॉपर्टीज़ को सेटिस्फाई कर रहा है, यानी कि ये लेंथ जो है इसके बराबर हो जाएगी और ये भी इसके बराबर होगी, और एक्चुअली चारों आपस में बराबर ही होंगे। तो ये एक स्पेशल टाइप का rhombus होगा जिसको हम बोलेंगे स्क्वायर। स्क्वायर इनके बीच का एंगल्स भी 90 डिग्री हो जाएगा, ये 90 डिग्री, ये 90 डिग्री, ये 90 डिग्री और ये भी 90 डिग्री हो जाएगा। तो एक तरीके से हम ऐसा कह सकते हैं कि सारे स्क्वायर kite होते हैं, सारे स्क्वायर kite होते हैं, सारे rhombus भी kite होते हैं और सारे kite तो kite होते ही हैं, लेकिन उल्टा नहीं हो सकता। ऐसा ज़रूरी नहीं कि सारे kite rhombus हो या फिर सारे kite स्क्वायर हो। एक kite बस उस फिगर को हम बोलेंगे जिसके एडजेसेंट साइड्स आपस में इक्वल होते हैं।